महाराश्ट्र केम राठ वाड़ा में इस साल जून से अगस्त तक हुई भारी बारिश के कारण 12,49,731 हेक्टर प्रिशी भूमी शती ग्रस्थ होने से किस्तान बुरी तरक पर भावित हुए थे इस बीच सितंबर अक्तूबर में बार बार हुई भारी बारी से किस्तानों की बची हुई फसलों का पड़े पैमाने पर नुकसान हुआ है सितंबर अक्तूबर के दो महीनों में मराट वड़ा में हुई बेमोसंबर साथ के कारण 17 लाग हेक्टर में फसल को नुकसान पहुँचा है वही पीडित किसानों को मुआफजे का अब इंतजार है बताया गया है कि कुल 28,86,816 किसान पर भावित हुए है किसानों को नुकसान से उबरने के लिए 25 क्रोड रुपई की मदद चाहिए होगी ऐसा अनुमान लगाया गया है दरसल अक्तूबर में हुए बारी से सबसे अधिक सोया बीन और कपास की खेती बरबाद हुई है मराटवड़ा में किसान सबसे ज़्यादा सोया बीन की खेती करते हैं यहां के किसान इसकी खेती पर निर्बर रहते हैं और किसानों को कहना है कि खेतों में त्यार फसल खराब होने से आर्थिक नुकसान पहुंचा है दरजल राज्य में सोया बीन दूसरी सबसे बड़ी नगदी फसल मानी जाती है इस सल मराटवड़ा में भारी बारी से किसानों को भारी नुकसान छेलना पड़ा है मराटवड़ा में जहां 727 मिलिमीटर बारिश की उमीद थी वहीं इस सल 911 मिलिमीटर बारिश हुई यानि अनुवानी तोसट से अधिक बारिश मराटवड़ा में भारी बारिश से कपास, सोया बीन, मक्का, मों, तूर, मोसमी, सबजिया और फलो को सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ है इस वर्श सोया बीन की अधिक बवाई हुई है साथ ही पिछले साल कपास का रिकोर्ड रेट मिला देख किसानों ने इस साल कपास की भी खेती पर जोर दिया लेकिन जैसे ही सोया बीन और कपास की कटाई का समय हुआ वैसे ही अत्यदिक बारिश होने से तैयार फसल नस्ट हो गई मराट वड़ा में किसान सोयाबीन की खेती पर ज्यादा निर्वर है ऐसे फसल पानी डूब जाने से किसान आर्थिक संकट का सामना करना है इसलिए किसान सरकार से प्रयाप्त मदद की मांग कर रहे है चलिए आपको बताते हैं कि किस जिले में कितना नुकसान हुआ सबसे पहले बात औरंगाबाद की करें तो औरंगाबाद जिले में 6,89,056 किसानों की 4,44,943 हेक्टर क्रिशी को नुकसान पहुँचा है वही बीड जिले में 7,87,799 किसानों की 4,88,327 हेक्टर क्रिशी को नुकसान हुआ है वहीं जालना जिले में 5,67,826 किसानों की 3,88,922 हेक्टेर फसल बरबाद हो चुकी है जबकि परबढ़ी जिले में 4,61,407 किसानों की 2,19,105 हेक्टेर फसल चोपट हुई है वहीं हिंगोली जिले में 54,876 किसानों की 12,360 हेक्टेर क्रिशी को नुकसान पहुंचा है नांदेर के 49,885 किसानों ने 21,500 हेक्टेर क्रिशी भूमी में फसलों को खो दिया जबकि लातूर जिले में 16,948 किसानों ने 14,942 हेक्टेर क्रिशी शेतर में फसलों का नुकसान जिला है वहीं उस्मानाबाद जिले में 2,69,099 किसानों की 1,91,589 हेक्टेर क्रिशी शर्तिगरस्त हो गई है ऐसे में किसान अब सरकार से प्याक्त मदद की मांग कर रहे हैं हो दिले में अब सरकार से रहे हैं